हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग एक छोटी सी बात करने वाले हैं, how to manage the time, how to effectively use your time, whatever the time you have available after school और कोचिंग और आप किसी भी वे में किसी अदर वर्क में इन्वॉल्व हैं, तो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए एक वीडियो है जिस वीडियो में हम लोग टाइम मैनेजमेंट के ऊपर बात करेंगे। How effectively you can manage your time whatever you have. चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इस टेक्निक को बोलता हूँ स्टॉप वॉच टेक्निक। ये जो स्टॉप वॉच टेक्निक है ये बेसिकली आपके हर मिनट का हिसाब रखने के काम में आती है। अब आप बोलेंगे कि हर मिनट का हिसाब रखने का मतलब क्या होता है? तो हर मिनट का हिसाब रखने का मतलब होता है कि आप कितने घंटे पढ़ाई करें, एटलीस्ट आपको ये तो पता होना ही चाहिए। If you want to qualify the exam, और आपको हिसाब रखना चाहिए। But the question is how to maintain the record. कैसे पता लगेगा कि हमने कितने घंटे पढ़ाई करी है? तो इसके लिए हम लोग स्टॉप वॉच टेक्निक को अगर यूज करेंगे तो that would be very helpful. During the tenure of my vast experience of I think मेरा तो पूरा लाइफ ही चला गया, मोर देन सेवनटीन ईयर्स जो मैं स्टूडेंट्स के टच में हूँ, टाइम मैनेजमेंट एक सबसे बड़ी स्टूडेंट के सामने प्रॉब्लम आती है। कैसे स्टूडेंट अपने एक एक मिनट का हिसाब रखे, चलो देखते हैं। राइट, तो गाइस जैसे मैंने बोला टाइम मैनेजमेंट, तो टाइम तो जब मैनेज होगा ना जबकि आपको पता हो कि आपका टाइम जा कहाँ रहा है। टाइम मैनेजमेंट, तो हमने क्या बोला कि टाइम मैनेजमेंट तो जब पता लगेगा जब हमारे पास में कितना टाइम है, राइट, और उसको हम कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं। तो इस टेक्निक को बोलते हैं, हैं हम लोग स्टॉप वॉच टेक्निक। इस टेक्निक को अप्लाई करने में सबसे पहले you need a stop watch. तो कोई भी स्टॉप वॉच खरीद लो, ध्यान रखना अपने मोबाइल फोन में स्टॉप वॉच जो आपकी अवेलेबल होती है उसको यूज मत करना। For that you need to buy a stop watch, आपको मिल जाएगी डेढ़ सौ दो सौ रुपये में, राइट। कोई भी स्टॉप वॉच खरीद लो। अब मान लेते हैं कि आप पढ़ने बैठे, पढ़ने का मतलब होता है होमवर्क करना, स्कूल का होमवर्क करना, आपको जो हमने कोचिंग में होमवर्क दिया है ये होमवर्क करना, या फिर कोई और होमवर्क करना, या बुक पढ़ना, या रिवीजन करना, इन सबको आप इंक्लूड करोगे पढ़ाई में। लेकिन ध्यान रखना, अगर आप ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो रिकॉर्डेड लेक्चर को देखना मैं पढ़ाई में इंक्लूड नहीं करता, क्योंकि रिकॉर्डेड लेक्चर आपको नहीं देखने चाहिए। You should watch the live lectures ताकि आप अपने डाउट टीचर से इंस्टेंटली क्लियर कर पाएँ। तो हमने क्या बोला कि स्टॉप वॉच टेक्निक में हम उस टाइम को यूज़ करेंगे जिसमें कि आप रिवीजन कर रहे हो, कुछ नया पढ़ रहे हो, कोई बुक पढ़ रहे हो, होमवर्क कर रहे हो, ये सारे टाइम को आप उसमें काउंट करेंगे। अब कैसे काउंट करें? तो आपने एक स्टॉप वॉच रखी अपनी स्टडी टेबल पे, ये ध्यान रखिएगा हमेशा स्टडी टेबल पर बैठ के ही पढ़ाई करेंगे, बेड पर बैठ के कोई पढ़ाई नहीं होती, राइट। तो यहाँ पर एक पोज बटन है, यहाँ एक रीसेट बटन है और यहाँ एक स्टार्ट बटन है। तो जैसे ही आप पढ़ने बैठे तो आपने स्टार्ट बटन को प्रेस कर दिया, so your watch is starting ticking the time. अब आप थोड़ी देर पढ़े, इतने में लग, आपको लगता है कि आपको किसी के बारे में सोचना है, मम्मी पापा ताऊ या आपका कोई बेस्ट फ्रेंड, किसी के बारे में सोचना है, तो आपको सोचना नहीं है, पहले स्टॉप वॉच को पोज करना है। मान लेते हैं आपको वॉशरूम जाना है, तो वॉशरूम नहीं जाना है अभी, पहले स्टॉप वॉच को पोज करना है। मान लेते हैं कि आपसे मम्मी बात करने आ गई, तो मम्मी से बात नहीं करना है, पहले स्टॉप वॉच को पोज करना है। मान लेते हैं आपको कोई बुक अपने रूम में एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर रखी हुई है, मतलब कहीं और रखी हुई है, उसको उठा के लेके आना है, तो उठा के लेके नहीं आना है, पहले स्टॉप वॉच को पोज करना है। आपका पेन खत्म हो गया है, रिफिल बदलनी है, तो रिफिल नहीं बदलनी है, पहले स्टॉप वॉच को पोज करना है। आपको भूख लग रही है, आपको बिस्किट्स लेके आने हैं, तो बिस्किट बाद में लेके आएँगे, पहले स्टॉप वॉच को पोज करेंगे। फिर जैसे ही वापस उस काम से लौट के आएँगे तो आप वापस से इसको अनपोज कर दोगे, वापस से टाइम काउंटिंग शुरू हो जाएगी। मैंने ऐसा इसलिए बोला क्योंकि हम लोग सोचते हैं कि बस रिफिल को लेके आ रहा हूं मैं, लेकिन कई बार क्या होता है हम रिफिल से एक्सपेरिमेंट करने लग जाते हैं। हमें लगता है कि मैं वॉशरूम बस जाके आ रहा हूँ, बट कई बार हम क्या होता है कि वॉशरूम बाद में कहीं और भी चले जाते हैं। हमें लगता है कि एक सॉन्ग देख लेता हूँ बस, लेकिन एक की जगह पे हम लोग दस सॉन्ग देख लेते हैं। ठीक है, सो बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं जिसमें हम डाइवर्ट होते हैं और हम इस सारे टाइम को काउंट करते हैं किसमें, पढ़ाई वाले टाइम में। और जब आप स्टॉप वॉच आपकी ऑन हो उस वक्त ध्यान रखिए ना कि आपका मोबाइल ऑफ होना चाहिए, this should be of, या फिर एटलीस्ट एयरप्लेन मोड पे होना चाहिए। अगर आपको किसी से बात करनी है तो पहले स्टॉप वॉच को पोज करेंगे। इस वे में जो आपका टाइम कैलकुलेट होगा that would be the actual time of your study. जब आपके पास में एक्चुअल टाइम ऑफ स्टडी आ गया तो मैं आपको गारंटी देता हूं इनिशियली ये जो टाइम निकल के आएगा that would be less than थ्री आवर्स या फिर टू आवर्स से और थ्री आवर्स के बीच में आपका ये टाइम निकल के आएगा। जबकि आप अभी सोचते होंगे कि हम तो ऑल द टाइम पढ़ते रहते हैं, तो आप पढ़ते नहीं हो, अभी आप पढ़ने का ड्रामा कर रहे हो, राइट। पढ़ने में और पढ़ने का ड्रामा करने में बहुत डिफरेंस है। जो रियल पढ़ाई होती है उसमें you need to count each and every minute. अब अगर आपने इस टेक्निक को यूज किया और मान लेते हैं आपका डेली स्टडी आवर निकल के आ रहा है, ठीक है, डेली स्टडी आवर आपका निकल के आ रहा है लेट्स सपोज सिक्स आवर, ठीक है, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि if you are even average kid तो भी आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर आपका स्टडी आवर इससे कम है तो फिर आप एक अच्छे बच्चे होते हुए भी आपके सिलेक्शन की कोई गारंटी नहीं है। तो इस वे में आप अपने एक एक मिनट का हिसाब रखेंगे। अब मान लेते हैं कि आपने, अब आपको अगला काम क्या करना है, आपको अपने स्टडी रूम में या जहां पर भी बैठ के पढ़ाई करते हैं उसकी वॉल के सामने एक ग्राफ लगाना है। इस ग्राफ में आप यहां लिखेंगे डेट, जैसे मान लेते हैं मंथ का फर्स्ट डे ऑफ मंथ है, कितने घंटे पढ़ाई करी, लेट्स सपोज आपने पढ़ाई करी चार घंटे, तो एक पॉइंट ये बन गया। फिर आया सेकंड डे, कितने घंटे पढ़ाई करी, लेट्स सपोज आपने पढ़ाई करी पांच घंटे, तो अगला पॉइंट ये बन गया। फिर आपने थर्ड डे आया, आपने पढ़ाई कितने घंटे करी है, लेट्स सपोज दो घंटे, तो ये बन गया। फिर आप डेली इन लाइंस को ज्वाइन करेंगे। जब डेली इन लाइंस को ज्वाइन करेंगे तो आपका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। तो आपको पता रहेगा कि ओवरऑल आप कैस किस वे में पढ़ाई कर रहे हैं। इस वे में आप पूरे अपने स्टडी आवर्स को डिजाइन कर सकते हैं। आपको पता होगा कि आप क्या पढ़ रहे हैं और कितने घंटे पढ़ रहे हैं। आप किसी डायलेमा में नहीं रहेंगे, आपको अपनी सच्चाई पता होगी, राइट। तो ये दो काम आपको करने हैं। पहला, स्टॉप वॉच से आप अपने टाइम की ट्रैकिंग करेंगे। दूसरा, एक ग्राफ अपने रूम में सामने लगा के रखेंगे। और अगर आपने ये दो वर्क कर लिए तो गाइज, अगर आप एवरेज किड हैं तब भी आपको लाइफ में सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। चाहे आप NEET की तैयारी कर रहे हो, आईआईटी की तैयारी कर रहे हो, या फिर किसी और कॉम्पिटिशन एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो। इवन आपके बड़े भाई बहन अगर वो भी किसी और कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे एसएससी हो, आईएएस हो या कोई और एग्जामिनेशन हो, और वो इस टेक्निक को यूज करते हैं, then this technique would be highly beneficial. और ऐसा नहीं है कि ये टेक्निक मैंने स्टूडेंट को बताई तो उन्होंने यूज किया है, इस टेक्निक को मैंने भी अपनी लाइफ में यूज किया है।
राइट। इस टेक्निक से हम लोग काफ़ी कंसिस्टेंट हो जाते हैं और हमारे रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे आना स्टार्ट हो जाते हैं। और एक बार आपके रिजल्ट अच्छे आने स्टार्ट हो जाते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट की आदत पड़ जाती है, यानी आप नोबिता मोड से निकल जाते हैं, ठीक है। सो जितने आपके रिजल्ट अच्छे आएंगे उतना ही आपके लिए एंकरेजिंग होता जाएगा। So guys, don't wait for the right time, new year का वेट मत करो, लग जाओ अभी से, आज से ही इन टेक्निक को यूज करने में। Best of luck.